हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो अपना टॉपिक चल रहा था कौन सा, सीरीज, जिसमें हमने कुछ क्वेश्चन देखे थे। और एक चीज और होती है कि अपने को ये लगता है कि ओनली जो मैथ वाली सीरीज है वो ही इसमें आती है, अल्फाबेट की भी सीरीज बन सकती है, यानी सीरीज की कोई लिमिट नहीं है, किसी भी चीज की आपको क्या कर दे सकते हैं सीरीज, लेकिन उनका एक पैटर्न होगा। बस अपने को क्या देखना है कि कौन सा पैटर्न उस पर लग रहा है। ठीक है, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। तीन पंद्रह, यहां पर आपकी क्वेश्चन मार्क है तिरसठ निन्यानवे एक सौ तैयलीस, three fifteen sixty three ninety nine one forty three, यानी पूछा है यहां पर आपके क्या आएगा। तो मैं पहली क्लास से ही आपको बोल रहा हूं कि अगर आपको स्क्वायर और क्यूब याद है तो चाहे सीरीज हो, चाहे अल्फाबेट हो, चाहे कोडिंग डिकोडिंग हो, रीजनिंग में कौन सा भी टॉपिक हो, चाहे डायरेक्शन क्यों ना हो, आप जस्ट तुरंत समझ जाओगे और एक सेकंड में उसका क्या कर दोगे, आंसर कर दोगे। अब आपने इस क्वेश्चन को देखा, इस सीरीज को देखा, तो आपके दिमाग में तुरंत एक बात आनी चाहिए कि भाई ये तो किसी का किसी का क्या है, वर्ग है, यानी स्क्वायर है। मतलब जो पूरा का पूरा नहीं जा रहा किसी का वर्ग, लेकिन आसपास कोई नंबर है। जैसे मैंने आपको पूछा तीन, तो आप बोलोगे तीन के आसपास क्या होता है आपका, चार होता है, जो किसका वर्ग होता है, जो आपका वर्ग होता है दो का, यानी टू का स्क्वायर होता है। तो सीरीज आपको क्या दे रखी है, तीन पंद्रह, यहां पर है क्वेश्चन मार्क, तिरसठ निन्यानवे और एक सौ तैयलीस। इसका मैं देखता हूं अब कैसे बनेगा। अगर मैं तीन को दो की पावर दो यानी दो का स्क्वायर माइनस वन कर दूं, क्या मुझे ये मिल जाएगा क्या? बिल्कुल मिल जाएगा। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार माइनस एक मतलब तीन हो गया। अगर मैं यहां पर क्या कर दिया, चार का स्क्वायर माइनस वन कर दिया, चार का स्क्वायर कितना होता है भाई, सोलह, सोलह में से एक गया पंद्रह। आपके तुरंत दिमाग में बात आ गई कि बिल्कुल सही हो रहा है। तो पहली चीज तो आप क्या देखोगे कि आपको ऑप्शन देखते ही समझ में आ जाएगा, आपको ना तो पेन उठाने की जरूरत है ना ये सोल्व करने की जरूरत है। कैसे समझ में आएगा कि आपने देखा तीन मतलब स्क्वायर से एक कम हो रहा है, पंद्रह मतलब स्क्वायर से एक कम हो रहा है, किसी का भी स्क्वायर हो कम कितना हो रहा है, एक।
तिरसठ मतलब माइनस वन, नाइन्टी नाइन का मतलब भी माइनस वन, वन फोर्टी थ्री का भी माइनस वन। तो जो ऑप्शन में माइनस वन हो रहा है वही आपका सही होगा। ना आपको पेन उठाने की जरूरत, ना आपको कुछ सोल्व करने की जरूरत, सीधा सा आंखें बंद करके भी आप किस पर टिक करोगे, जो अपने वर्ग से माइनस वन हो रहा है, जो एक ही होता है, कौन सा, डी, यानी छत्तीस में से एक गया पैंतीस। ठीक है ना। एग्जाम में आपको ऐसे ही करना है, यहां हम करके देख रहे हैं। दो का हो गया, चार का हो गया, यहां क्वेश्चन मार्क है, मुझे नहीं पता कितने का आएगा। तिरसठ क्या होता है भाई, आठ का स्क्वायर माइनस वन। नाइन्टी नाइन क्या होता है, टेन का square minus one. One forty three क्या होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर माइनस वन होता है ना, बिल्कुल होता है। अब क्या करोगे आप, इसकी जगह क्या आ जाएगा ये देखना है। दो बन गया, चार बन गया, आठ दस बारह, मतलब दो का फर्क हो रहा है, यानी यहां मैं क्या करूंगा, सिक्स कर दूंगा। तो मेरे पास क्या मिल गया, सिक्स स्क्वायर माइनस वन, यानी थर्टी फाइव, जो मैंने पहले ही कर दिया। कौन सा, थर्टी फाइव आपका बिल्कुल सही होगा। आई बात समझ में कैसे करना है, ठीक है ना। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं सीरीज के अंदर ही कि आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ती, बस थोड़ा सा आपको दिमाग चलाना है कि क्या हो सकता है। चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं आज। अब ये है देखो, तीन अट्ठाईस चार पैंसठ पांच एक सौ छब्बीस छह और क्वेश्चन मार्क क्या दे रखा है, three twenty eight four sixty five five one twenty six और सिक्स। कभी कभी आपको ये भी दे देता आगे वाला और नेक्स्ट वाला पूछ लेता है, ताकि आपका टाइम खराब हो। एक बार सोच के देखते हैं कि मान लो यहां पर आपको कुछ ना कुछ दे रखा है और इससे नेक्स्ट वाला अगर आपको पूछ लेते, ठीक है ना, ये आपको दे रखा है, यहां का पूछ लेते, तो अपने को ज्यादा माथापच्ची करनी नहीं है ना, पूरा देखने की जरूरत ही नहीं है। सीधी सी बात है कि डबल डिजिट वाला कुछ ना कुछ हो रहा है। तो मैंने क्या किया, तीन चार पांच छह और यहाँ क्या आ गया, तुरंत सात आ गया। आ गया ना, बिल्कुल आ गया। लेकिन यहां पर इससे पहले वाला पूछा है तो ये कैसे करोगे देखते हैं। मैंने लास्ट क्वेश्चन में क्या बताया था कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको पेन उठाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। उसी प्रकार का एक क्वेश्चन ये है। कैसे है कि आपको दिमाग क्या लगाना है कि हमें तो भाई वर्ग और जो क्यूब है वो पता है, स्क्वायर और क्यूब किसी की भी आ जाए हमें सब याद है। अगर वो याद है तो ये आपको करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। कैसे कि आपके दिमाग में आया ट्वेंटी एट, मतलब अगर मैं तीन की क्यूब कर दूं, प्लस वन कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, ट्वेंटी एट मिल जाएगा। उसके बाद क्या है आपका सिक्सटी फाइव है, मतलब चार की क्यूब कर दी प्लस वन कर दिया यानी पैंसठ मिल गया। ऑप्शन देखा देखा कि भाई कौन सी क्यूब वन में प्लस एड है वही हो जाएगा। दो सौ पंद्रह में प्लस वन का मतलब दो सौ चौदह किसी की होती है क्या? नहीं होती। दो सौ सोलह पूरी पूरी होती है, प्लस वन नहीं है। दो सौ सोलह प्लस एक दो सौ सत्रह। कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी और हमारे पास क्या आ गया, दो सौ सत्रह टू वन सेवन आंसर आ गया। समझ में आया कैसे? यहां करके देखते हैं। ये है तीन की क्यूब प्लस वन, ये है चार की क्यूब प्लस वन, ये आपकी क्या दे रखी है, पांच की क्यूब प्लस वन दे रखी है ना। आगे आपकी क्या दे रखी है, छह की क्यूब प्लस वन, छह की हमें पता है दो सौ सोलह होता है, प्लस वन कर दिया दो सौ सत्रह, यानी यहां पर आपके क्या आ गया, टू वन सेवन आ गया, जो हमने बताया था, ठीक है ना। तो इस टाइप से भी आपको सीरीज कर सकते हो, जल्दी से जल्दी हो जाएगी, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। और ज्यादातर आपके सीरीज क्या होती है, क्यूब और स्क्वायर पर होती है डिपेंड। देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो नेक्स्ट देखते हैं। आगे आपको दे रखा है तीन आठ बाईस तिरसठ एक सौ पिचासी क्वेश्चन मार्क। ये किस टाइप से करोगे आप, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, ठीक है ना। अगर मैं यहां पर क्या कर दूं, डिफरेंस देखूं तो ये है पांच का, ये मेरे पास है चौदह का, ये मेरे पास है फोर्टी वन का, बिल्कुल है, और ये मेरे पास कितना है, वन एट्टी फाइव में से सिक्सटी थ्री गए, वन टू टू, एक सौ बाईस का है ना। अब देखो इसमें हो क्या रहा है, अगर इसमें मैंने क्या कर दिया, इंटू थ्री माइनस वन कर दिया, क्या चौदह मिल गया, फोर्टीन बिल्कुल मिल गया, पांच थ्री पंद्रह, पंद्रह में से एक गया चौदह। इसको भी मैंने क्या कर दिया, इंटू थ्री माइनस वन कर दिया, बिल्कुल कर दिया। चौदह को तीन से किया बयालीस, forty two minus one forty one. इसको भी मैंने क्या किया, इंटू तीन कर दिया, माइनस वन कर दिया, कितना हुआ, one two three minus one यानी वन ट्वेंटी टू। तो यहां भी मुझे क्या करना है, इंटू थ्री करना है, माइनस वन करना है, किसमें, एक सौ बाईस में। तो छह छह और तीन, इसमें से माइनस एक किया, मुझे क्या मिल गया, थ्री सिक्सटी फाइव। कहां मिल गया, यहां मिला है थ्री सिक्सटी फाइव। ऐड कर दो किसमें, वन एट्टी फाइव में।
क्या मिल गया? 550। कहीं ऑप्शन में दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है। कौन सा? ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में? नेक्स्ट देखते हैं। आगे आपको दे रखा है उन्नीस दो अड़तीस तीन एक सौ चौदह चार, क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा? मतलब क्या दे रखा है? Nineteen two thirty eight three one four one one four four, यहां क्या आएगा? ठीक है ना। जितनी प्रैक्टिस सीरीज में करोगे उतने ही इजी होते जाएंगे। जिसने प्रैक्टिस कर रखी है उसको ये देखते ही या ये लिखते ही समझ में आ जाएगा कि आगे क्या हो रहा है। कैसे आ जाएगा कि भाई इस दोनों का मल्टीप्लाई मुझे क्या मिल गया? ये मिल गया। 19 को 2 से किया, क्या मिल गया? 38 यानी 38 मिल गया। 38 को 3 से किया, 114 मिल गया। 114 को किससे करूंगा? 4 से करूंगा तो मुझे आंसर मिल जाएगा कितना? 456। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा इसमें? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आई बात समझ में? यानी सीरीज को लिखते ही या देखते ही आपको समझ में आ जाएगा कि आगे क्या हो रहा है। बस दिमाग उसी सीरीज पर रखना है आपको। नेक्स्ट देखो, अब देखो जैसे ही सीरीज देखी समझ में आ गया होगा कि आगे क्या करना है। Five seven six zero nine six zero, यहां आपके क्वेश्चन मार्क है 48, यहां आपके 16 है, यहां पर आपके 8 है। ठीक है ना। तो सीरीज को देखते ही क्या समझ में आया कि कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई हो रहा है। क्या हो रहा है? कुछ ना कुछ गुणा हो रहा है, और कितना गुणा हो रहा है ये देखेंगे। ठीक है ना। हो तो क्या रहा है इसमें कंफर्म है कि मल्टीप्लाई हो रहा है। तो 8 से 16 इसको हम उल्टा देखते हैं। अब इसके भी दो तरीके हैं, चाहे आप यहां से देख लो चाहे आप यहां से देख लो। पहले हम यहां से देखते हैं, तो पहले से दूसरा कैसे बना? जब मैंने इसको इंटू टू कर दिया, ठीक है ना। दूसरे से तीसरा कैसे बना? जब मैंने इसको इंटू थ्री कर दिया, ठीक है ना। ये क्या होना चाहिए आपका हिसाब से? इंटू फोर होना चाहिए। ये क्या होना चाहिए? इंटू फाइव होना चाहिए। और ये क्या होना चाहिए आपके? इंटू सिक्स होना चाहिए। देख लेते हैं क्या हो रहा है। क्या 96 का कितना? 6 से, फाइव सेवन ज़ीरो ज़ीरो बिल्कुल हो रहा है, मतलब आपको सीरीज समझ में आ गई कि क्या हो रहा है, एक प्लस करके और मल्टीप्लाई हो रहा है। पहले टू से हुआ, फिर थ्री से हुआ, अब किससे होगा, फोर से होगा। और फोर्टी एट को मैंने क्या किया, फोर से मल्टीप्लाई किया। अब आपको पूरा मल्टीप्लाई करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है ना। पहली बात तो ये है कि आपको सॉल्यूशन आना चाहिए, आंसर आना चाहिए कि कैसा होगा। दूसरा चीज क्या सीखोगे, अगर आपके आंसर सही आ रहे हैं तो आपको ये सीखना है कि मैं कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा कैसे करूं, ठीक है ना। सबसे पहले आप ये मत सोचो कि मुझे टाइम बचाना है, पहले अपने को क्वेश्चन आना चाहिए। टाइम तभी बचेगा जब क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है ना। तो अब देखो इसको कैसे टाइम बचाओगे कि भाई 48 को मान लो आपको 4 से मल्टीप्लाई करना है और आपको नहीं आ रहा कि भाई कैसे करूं, तो आप पहले वाले डिजिट को करके देखो, आठ चौक बत्तीस मतलब पहला टू, और जिस किसी में भी पहला डिजिट टू आ रहा है वो आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कौन सा, टू वाला। पूरा करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। यहां करके देख लो, 48 को 4 से किया, आठ चौक बत्तीस, चार चौक सोलह और तीन एक सौ बानवे, बिल्कुल सही हो रहा है, बिल्कुल सही हो रहा है ना, ठीक है। अब आप यहां से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां से कैसे करोगे देखो, five seven six zero nine six zero, यहां क्वेश्चन मार्क है 48 और 16, इसका उल्टा कर दो, वहां मल्टीप्लाई था, यहां भाग एक बटे छह, क्या कर दोगे, भाग में एक बटे छह, ये क्या हो जाएगा, भाग में एक बटे पांच, डिवाइड करते जाओ, divide one by four, divide one by three, फिर भी आ रहा है कि भाई फाइव, ठीक है ना, नाइन सिक्स जीरो में क्या करोगे, पांच का दोगे, पांच एकम है पांच, नौ पंजा पैंतालीस, दो, एक सौ बानवे, यही अपने को चाहिए था। आई क्या बात समझ में, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला आपको दे रखा है 78। अब देखो सीरीज को देखते ही समझ में आ गया ना कि क्या हो रहा है। 76, 67, 74। इस बार आपको पूछ लिया दो नंबर, कोई दिक्कत नहीं है भाई, चाहे दो पूछे चाहे एक पूछे, हमें तो बस सीरीज का पैटर्न समझ में आना चाहिए। अगर सीरीज का पैटर्न समझ में आ गया तो चाहे आपको कितने ही आगे की स्टेप पूछे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होगी।
यहां से यहां मैंने क्या किया, माइनस टू किया, किया ना, बिल्कुल किया। यहां भी मैंने क्या कर दिया, माइनस टू कर दिया, बिल्कुल कर दिया। सेवेंटी फोर से यहां भी क्या कर दूंगा मैं, माइनस टू, मतलब ये आ गया अपने पास सेवेंटी टू। याद रखना ऑप्शन कैसे होंगे, सेवेंटी टू एक में पहले वाला दे रखा होगा, एक में दूसरा वाला। ये तो अच्छा है कि इसने दूसरा वाला ही दे रखा है, पहला अभी तक अपने को नहीं पता चला। ये सेवेंटी टू है दूसरा, या तो ये होगा या ये होगा, ये ऑप्शन हट गए आपके। अब पहला देखते हैं सिक्सटी नाइन, इसमें क्या हुआ है, माइनस टू, तो इसमें भी क्या होगा, माइनस टू, मतलब कितना आ गया सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव कौन से में है, ये वाले में। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसके लिए। चलें आगे, नेक्स्ट देखते हैं। आगे आपको दे रखा है छह सात नौ तेरह इक्कीस क्वेश्चन मार्क, मतलब है क्या ये डबल डिजिट जैसी हो रही है, जरूरत ही नहीं है। Six seven nine thirteen twenty one देखते ही आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या हो रहा है। सिक्स से सेवन सीधा सा छोटा सा डिफरेंस देखना है, अंतर देखना है। सिक्स से सेवन प्लस वन, भाई छह में एक जोड़े क्या मिल गए सात, सात में क्या जोड़ूं कि नौ मिल जाए, दो जोड़ दिया। नौ में क्या जोड़ा मैंने, चार जोड़ दिया। तेरह में क्या जोड़ा मैंने, आठ जोड़ दिया। मतलब क्या हो रहा है कि ये इसका दुगना, ये इसका दुगना, ये इसका दुगना, तो आगे भी क्या आना चाहिए, दुगना, आठ का दुगना मतलब सोलह, इक्कीस और सोलह को जोड़ दिया, मुझे क्या मिल गया थर्टी सेवन, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो गया, बिल्कुल करेक्ट हो गया। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका, सही आंसर हो जाएगा। आई क्या बात समझ में? चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे आपको दे रखा है दस सत्तर क्वेश्चन मार्क, पांच हजार चालीस और पचास हजार चार सौ, ये चीज आपको आगे दे रखी है, ठीक है ना। तो इसको आप कैसे करोगे? तो मुझे तो एक बात समझ में आ रही है, क्या आ रही है कि लास्ट वाला क्या हो रहा है आपका, दस गुणा हो रहा है। ये कितना गुणा हो रहा है भाई, दस गुणा हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। कितना गुणा, दस गुणा। तो हिसाब से ये कितना गुणा होना चाहिए था, नीचे लिख देता हूं दस सत्तर, यहाँ आपके क्वेश्चन मार्क है, यहाँ आपके पांच हजार चालीस है और यहाँ आपके पचास हजार चार सौ है। मतलब ये हो रहा है आपका दस गुणा, तो ये आपका क्या होना चाहिए था नौ गुणा, ये आपका क्या होना चाहिए था आठ गुणा, और ये क्या होना चाहिए था भाई सात गुणा। क्या दस का सात गुणा सत्तर होता है क्या? बिल्कुल होता है। आपने बोला सर ये तो बिल्कुल सही है, पहले वाला आपका बिल्कुल सही है सात गुणा है, लास्ट वाला आपका बिल्कुल सही है, कितने गुणा है भाई दस गुणा है। तो बीच का देखना आपको कितना होना चाहिए आठ गुणा, सत्तर को आठ से गुणा किया पांच सौ साठ मिल गया मुझे, यानी बी नंबर ऑप्शन आपका क्या हो गया करेक्ट। पांच सौ साठ को नौ से गुणा करके देख लो क्या सही हो रहा है। तो मैंने छप्पन को किससे किया नौ से, पैंतालीस और पांच पचास, यानी पांच हजार चालीस बिल्कुल सही हो रहा है। नौ गुणा कितना हो रहा है आपका पांच हजार चालीस ही हो रहा है, ठीक है ना। तो इसका सीधा सा क्या मतलब हुआ कि प्लस में वन करके हम क्या कर रहे हैं सीधा सा मल्टीप्लाई कर रहे हैं। आई बात समझ में? चलो देखते आगे। अब देखो अगला क्वेश्चन देखते ही आपको समझ में आ गया होगा, कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, उससे पहले ही आपको समझ में आ गया। कैसे कि भाई ये सीधा सा क्या बन रहा है, जैसे एक है, नौ है, पच्चीस है, उनचास है, क्वेश्चन मार्क है, एक सौ इक्कीस, एक सौ उनहत्तर, यानी one nine twenty five forty nine question mark one two one one six nine. इसको देखते ही आपको क्या समझ में आ गया कि किसी ना किसी का क्या है ये स्क्वायर है, मतलब वर्ग है। किसका वर्ग है किसका स्क्वायर है सीधा सा देख लोगे। एक किसका होता है एक का होता है, नौ किसका होता है तीन का होता है, पच्चीस पांच का, फोर्टी नाइन उनचास सात का, ये किसका है आपका इलेवन का, ये थर्टीन का। मतलब दो का डिफरेंस करके वर्ग देखना है। दो का मतलब क्या हुआ कि एक तीन पांच सात, तो यहां क्या आ जाएगा नौ का वर्ग आ जाएगा, और नौ का कितना होता है एट्टी वन होता है, ठीक है ना। स्क्वायर नाइन का कितना होगा एट्टी वन होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं आगे आपको क्या दे रखा है। देखो Three twenty three forty three, यहां आपके है क्वेश्चन मार्क, यहां है एट्टी थ्री और वन जीरो थ्री, ठीक है ना। अब आप इसमें देखोगे, देखते ही समझ में आया क्या कुछ, तीन तेईस तैयालीस क्वेश्चन मार्क तिरासी एक सौ तीन। इसको देखते ही आपको क्या समझ में आ गया कि कुछ ना कुछ डिफरेंस हो रहा है, ठीक है ना। नजदीक की संख्या है, इसका मतलब है कुछ ना कुछ डिफरेंस हो रहा है। और लिखते ही आपको तुरंत समझ में आ गया कि कितने का डिफरेंस हो रहा है। इसमें मैंने क्या ऐड किया कि ट्वेंटी थ्री मिल जाए, प्लस ट्वेंटी कर दिया। इसमें भी मैंने क्या किया, प्लस ट्वेंटी कर दिया। इसमें भी मैं क्या करूंगा, प्लस ट्वेंटी कर दूंगा। इसमें भी मैंने क्या किया, प्लस ट्वेंटी किया, और इसमें भी मैंने प्लस ट्वेंटी। तो प्लस ट्वेंटी इसमें ऐड करके देख लो कि आपका सही हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। तो प्लस ट्वेंटी ऐड किया, फोर्टी थ्री में प्लस ट्वेंटी किया, कितना मिल गया मुझे, सिक्सटी थ्री मिल गया। यानी ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। आगे चेक भी करके देख लो, क्या मैं सिक्सटी थ्री में ट्वेंटी जोड़ूं एट्टी थ्री आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। क्या मैं एट्टी थ्री के अंदर ट्वेंटी जोड़ूं तो वन जीरो थ्री आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। यानी सारे स्टेप में क्या हो रहा है, प्लस ट्वेंटी यानी प्लस बीस हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ठीक है ना। इससे ज्यादा कुछ भी नहीं हो रहा उसमें। अगला देखो क्या क्वेश्चन दे रखा है, seven four eight seven three seven seven one five, यहां डैश नहीं है ना, कोमा ही है, सिक्स एट टू और सिक्स थ्री एट। आगे दे रखा आपको क्वेश्चन मार्क। लिखते ही देखते ही आपको क्या चीज समझ में आ गई कि भाई इसमें एक चीज तो मुझे समझ में आ गई कि कंटिन्यू नंबर क्या हो रहे हैं आपके, कम होते जा रहे हैं, ठीक है ना, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में है, लगातार घट रहे हैं। तो घट रहे हैं, क्या इनके बीच में स्पेस ज्यादा है क्या? हमने देखा इनके बीच में स्पेस बिल्कुल ज्यादा नहीं है। फोर्टी एट से थर्टी सेवन में कितना स्पेस हुआ, प्लस इलेवन का, यानी बिल्कुल भी ज्यादा स्पेस नहीं है। बस आपको ये देखना है कि कितने का स्पेस है। तो इनको मैंने माइनस किया तो मुझे क्या मिल गया, माइनस का इलेवन मिल गया। इसको मैंने माइनस किया तो क्या मिल गया, माइनस का ट्वेंटी टू मिल गया।
इसको मैंने माइनस किया तो क्या मिल गया? माइनस थर्टी थ्री। इसको माइनस किया तो माइनस फोर्टी फोर और इसको माइनस किया तो क्या मिलना चाहिए? माइनस फिफ्टी। देख लो क्या ये बिल्कुल सही हो रहा है कि नहीं हो रहा। सात सौ अड़तालीस में से क्या माइनस किए मैंने? सात सौ सैंतीस किए। क्या मुझे इलेवन मिल रहे हैं क्या? बिल्कुल मिल रहे हैं। आगे मैंने क्या किया? सात सौ सैंतीस में से सात सौ पंद्रह कर दिए। क्या मुझे ट्वेंटी टू मिल रहे हैं? बिल्कुल मिल रहे हैं। फिर मैंने क्या किया? सात सौ पंद्रह में से छह सौ बयासी माइनस कर दिए। क्या मुझे थर्टी थ्री मिल रहे हैं? बिल्कुल मिल रहे हैं। फिर मैंने क्या किया? सिक्स एट टू से सिक्स थ्री एट माइनस कर दिया। क्या मुझे फोर्टी फोर मिल रहे हैं? बिल्कुल मिल रहे हैं। मतलब आगे मुझे कितने मिलने चाहिए? माइनस के फिफ्टी फाइव, ठीक है ना? और माइनस के फिफ्टी फाइव कब होंगे? जब आप इसमें माइनस कर दोगे। सिक्स थ्री एट में से मैं क्या माइनस कर दूं? फिफ्टी फाइव कर दूं। ये मिल गया मुझे थ्री और ये मिल गया मुझे एट, ये मिल गया मुझे फाइव, यानी फाइव तेरह में से पांच के आठ बचते हैं ना। छह सौ अड़तीस में से क्या माइनस कर दूंगा मैं? पचपन कर दूंगा ना, तो ये हो गया तीन, ये हो गया आठ और ये हो गया फाइव, फाइव एट थ्री हो जाएगा। फाइव एट थ्री अपने पास क्या आ जाएगा? इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। माइनस ग्यारह, माइनस बाईस, माइनस तैतीस, माइनस चौवालीस, यहां आना चाहिए माइनस पचपन। तो छह सौ अड़तीस में से पचपन गए, आठ में से पांच गए तीन, तेरह में से पांच गए आठ और यहाँ पांच सौ तिरासी, फाइव एट थ्री आएगा यहाँ पर, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी को सही कर लेना। फाइव एट वन की जगह क्या आ जाएगा? फाइव एट थ्री आ जाएगा। आई बात समझ में? आगे देखते हैं। आगे आपको क्या दे रखा है? One twenty one, one one seven, one zero eight, ninety two और सिक्सटी सेवन। यहां है आपके क्वेश्चन मार्क, मतलब है एक सौ इक्कीस, एक सौ सत्रह, एक सौ आठ, बानवे, सड़सठ। आगे दे रखा है क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा। एक सौ इक्कीस में से एक सौ सत्रह गए, क्या बचे भाई? आपने बोला कि माइनस चार हो गया यहां पर।
लगातार कम होती जा रही है ना संख्या, ये इससे कम, इससे ये कम, इससे ये कम, इससे ये कम, मतलब लगातार कम होती जा रही है, तो माइनस प्लस मत लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहां पर क्या फर्क हो गया, नौ का, यहां क्या हो गया आठ और आठ सोलह का, यहां क्या हो गया पच्चीस का, बानवे में से सड़सठ गए पच्चीस। मतलब कुछ समझ में आया क्या? बिल्कुल आया। क्या समझ में आया कि भाई ये तो है आपका दो का स्क्वायर, ये आपका है तीन का स्क्वायर, ये आपका क्या है चार का स्क्वायर, ये है आपका पांच का स्क्वायर। मतलब क्या कर दूं मैं, छह का स्क्वायर कर दूं, कितना आ जाएगा छत्तीस। सड़सठ और छत्तीस जोड़ दिए कितने हो गए, कम हो रहे हैं ना, माइनस कर दिए तो ये हो गया वन और थ्री, यानी थर्टी वन आपके क्या हो गए, answer number A is a correct answer. Option number A क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। माइनस करते जाओगे, कितना माइनस किया आपने देख लिया। यहां तक कोई दिक्कत? चलें आगे, चलो नेक्स्ट देखते हैं। आगे आपको क्या दे रखा है कि पचास, छब्बीस, चौदह, क्वेश्चन मार्क, पांच और तीन पॉइंट पांच। ये आप कैसे करोगे बताओ, ठीक है। ये आपको देखना है कि आप कैसे करोगे इसको। तो देखो आपने देखा कि पॉइंट आ रहा है इसके अंदर, कहां आ रहा है पॉइंट। अब आपके दिमाग में एक चीज और आ रही होगी कि मल्टीप्लाई जैसे वन से करते हैं, टू से करते हैं, थ्री से करते हैं, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम कर देते हैं स्पेस में। लेकिन पॉइंटों वाला कैसे पता चलेगा, तो वो आपको क्वेश्चन में हिंट दे देगा। कैसा? ये वाला हिंट क्या आ रहा है इसमें, आपके पॉइंट आ रहा है। पॉइंट का मतलब है कि ये आपके कैसे होगा, हाफ वाला मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि संख्या भी ज्यादा है इसलिए फर्क भी इसमें ज्यादा है। तो मैंने क्या देखा इसमें, पहला मैं डिफरेंस देखता हूं, तो ये कितने का डिफरेंस है, ट्वेंटी फोर का। ये कितने का आपका, ट्वेल्व का। मतलब यहां आपका आना चाहिए सिक्स का, यहां आना चाहिए थ्री का, यहां आना चाहिए वन पॉइंट फाइव का। क्या आ रहा है क्या? बिल्कुल आ रहा है। चौबीस का आधा बारह, बारह का आधा छह, छह का आधा तीन, तीन का आधा एक पॉइंट पांच, पांच और तीन पॉइंट पांच में एक पॉइंट पांच का ही फर्क होता है। यानी आपने देखा कि बिल्कुल सही आ रहा है, तो आप इसको कैसे करोगे कि भाई यहां कितने का फर्क होना चाहिए, बारह का आधा मतलब छह का आना चाहिए, मतलब चौदह में से छह गए आठ कर देता हूं मैं यहां पर।
क्या आठ से बिल्कुल सही हो रहा है? आठ और पांच में तीन बिल्कुल हो रहा है, यानी इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी आठ आ जाएगा। एक तरीका तो ये है, दूसरा तरीका हो रहा है इसका, देखो पचास, छब्बीस, चौदह, क्वेश्चन मार्क, पांच और तीन पॉइंट पांच। तरीके रीजनिंग में एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, ये नहीं है कि दो ही है, दो से भी ज्यादा हो सकते हैं, ठीक है ना। आपको जो मोस्टली किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं उसी टाइप के आपके क्या मेथड बता रहे हैं, तरीका बता रहे हैं, ठीक है ना। हो सकता है इनसे ज्यादा टाइप का भी आपके बन जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो दूसरा तरीका क्या है, अगर मैं इसमें पचास में भाग दे दूं एक बट्टे दो का, ठीक है ना, या ये बोल सकते हो कि गुणा कर दिया, गुणा कर दिया मैंने एक बट्टे दो का, मतलब पचास को मैंने गुणा कर दिया एक बट्टे दो से, कितना गया ट्वेंटी फाइव, लेकिन मुझे क्या चाहिए ट्वेंटी सिक्स, प्लस एक कर दिया, मिल गया क्या? बिल्कुल मिल गया। सेम ही चीज मैंने क्या किया, छब्बीस को भी गुणा कर दिया एक बट्टे दो से, कितना मिल गया तेरह, लेकिन मुझे क्या चाहिए चौदह, तो मैंने इसको भी हाफ से गुणा करके प्लस वन कर दिया। तो क्यों ना मैं इसको भी हाफ से गुणा करके प्लस वन कर दूं, देख ले सही आ रहा है क्या। तो मैंने क्या किया, चौदह को हाफ से किया, कितना सेवन, सेवन में वन जोड़ा एट, बिल्कुल एट आ रहा है, कितना आ रहा है एट, यही अपने दोनों तरफ से भी आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा इसके लिए, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में? नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। आगे आपको दे रखा है एक दो पांच बारह सत्ताईस अट्ठावन एक सौ इक्कीस। क्वेश्चन को देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि क्या हो रहा है इसके अंदर, ठीक है ना। क्वेश्चन को देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि आगे क्या हो रहा है। तो हमने देखा एक यानी one two five twelve seventeen fifty eight, ठीक है। उसके अलावा वन ट्वेंटी वन आगे पूछा है क्वेश्चन मार्क, यानी क्या आएगा। तो कैसे देखोगे कि भाई सीधा सा दिख रहा है हमें, अगर मैं एक की जगह एक इंटू एक कर दूं तो प्लस जीरो कर दूं, क्या मुझे मिल रहा है क्या? बिल्कुल मिल रहा है, ठीक है। या फिर मैंने एक से दो बनाना है, एक से दो, तो मैंने क्या कर दिया, एक इंटू एक प्लस एक कर दिया, मिल गया, मिल गया। दो से बनाना है मुझे पांच, तो मैंने क्या किया, दो इंटू दो प्लस वन कर दिया, ठीक है।
या आप ऐसे कर सकते हो डायरेक्ट क्या कि एक इंटू एक प्लस एक, यहाँ क्या क्या आपको इंटू दो प्लस एक, ठीक है। यहाँ आप क्या करोगे इंटू दो प्लस दो, यहाँ जीरो है। यहाँ आपने क्या किया इंटू दो प्लस तीन, बारह दुआ चौबीस, तीन सत्ताईस, सत्ताईस से अट्ठावन कैसे बने, जब आपने इंटू दो प्लस चार कर दिए, सत्ताईस दुआ चौपन और चार अट्ठावन। ये कैसे बनाया आपने, जब आपने अट्ठावन को दो से गुणा करके पांच जोड़ दिए, अट्ठावन को दो से किया कितना मिला भाई मुझे एक सौ सोलह प्लस पांच यानी एक सौ इक्कीस। तो आगे आप क्या करोगे, एक सौ इक्कीस को दो से गुणा करके प्लस छह कर दोगे, यानी एक सौ इक्कीस को मैंने दो से कर दिया, दो चार दो, इसमें छह जोड़ दिए, कितने मिल गए मुझे टू फोर्टी एट, यानी दो सौ अड़तालीस। मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका क्या आ गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया। आई बात समझ में? नेक्स्ट देखते हैं। आगे आपको क्या दे रखा है, बत्तीस, चौवालीस, अट्ठावन, चौहत्तर, बानवे, एक सौ बाईस क्वेश्चन मार्क। आसपास की संख्या दे रखी है। सबसे पहले क्या देखोगे, इसमें आप प्लस करके देखोगे कि कितना हो रहा है। तो यहां मैंने देखा प्लस का ट्वेल्व, यहां मैंने देखा प्लस का फोर्टीन, चौवालीस में से बत्तीस के बारह, चौवालीस में चौदह जोड़े अट्ठावन, अट्ठावन में क्या जोड़ दिए सोलह, तो मुझे मिल गया चौहत्तर, चौहत्तर में क्या जोड़ दिया अट्ठारह, तो मुझे मिल गए नाइन्टी टू यानी बानवे। बानवे में मैंने क्या किया बीस जोड़ दिए तो मुझे क्या मिल गए एक सौ बारह। तो एक सौ बारह में क्या करूंगा प्लस बाईस जोड़ दूंगा, मतलब है वन थर्टी फोर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या आ जाएगा आपका, इसमें करेक्ट आंसर आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखो। आगे आपको दे रखा है चार चार आठ चौबीस छियानवे चार सौ अस्सी। क्वेश्चन देखते ही समझ में आया क्या कि क्या करना है? बिल्कुल आया। चार को चार कैसे बनेगा जब मैं वन से मल्टीप्लाई कर दूं, चार से आठ कैसे बनेगा जब मैंने टू से कर दिया, आठ से चौबीस के लिए मैंने थ्री से कर दिया, चौबीस को चार से किया छियानवे, छियानवे को पांच से किया चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी को किससे कर दूंगा भाई, छह से, तो मुझे मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। चार सौ अस्सी को किससे करूं मैं, छह से कर दूं, आठ छक्के अड़तालीस, छह चौक चौबीस और चार अट्ठाईस, दो हजार आठ सौ अस्सी, ठीक है ना। चार सौ अस्सी को किससे करना आपको, छह से, आठ छक्के अड़तालीस, छह चौक चौबीस, दो हजार आठ सौ अस्सी एक ऑप्शन हो जाएगा, कौन सा भी कर लो इसमें ना, ये कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, चार हजार सॉरी दो हजार आठ सौ अस्सी। आई बात समझ में इतनी? एक से, दो से, तीन से, चार से, पांच से, छियानवे को पांच से करके देखो चार सौ अस्सी आ रहा है ना, बिल्कुल आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इसमें, डी, यानी दो हजार आठ सौ अस्सी नहीं है तो वो राइट कर लेना। आई बात समझ में? आगे देखते हैं। आगे आपको दे रखा है एक सौ इक्कीस, एक सौ चौदह, एक सौ पांच, ninety four, eighty one, double six और एक्स, ठीक है ना। इसमें से ये दो हजार आठ सौ अस्सी आएगा ना, चार सौ अस्सी को छह से करोगे, क्योंकि क्या है, एक का, दो का, तीन, चार, पांच और छह, ठीक है। इसमें आगे पूछा ये कितने का फर्क है आपके, माइनस सात का। चौदह से पांच का कैसे बनेंगे जब मैं माइनस नौ कर दूं, ठीक है। ये क्या बन जाएगा आपका, माइनस का ग्यारह, ये क्या बन गया माइनस का तेरह, ये क्या बन गया माइनस का पंद्रह, यानी माइनस यानी कम हो रहे हैं क्रम वाइज, कैसे, सात, नौ, ग्यारह, तेरह और पंद्रह। तो आगे आपका क्या आ जाएगा, छियासठ में से क्या माइनस कर दूं, माइनस सत्रह कर दूं, डबल सिक्स में से सत्रह माइनस किए, सोलह में से सात गए नौ, पांच में से एक गया चार, यानी forty nine option number A आपका क्या हो जाएगा इसमें, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। सीधा सा क्या देखना है कि माइनस होते हुए कम हो रहा है। देखें नेक्स्ट, अब देखो ये आपको दे रखा है पांच, चौपन, नब्बे, एक सौ पंद्रह, एक सौ इकतीस, एक सौ चालीस क्वेश्चन मार्क। पाँच से चौपन देखा आपने और आप घबरा जाओगे कि इतना बड़ा अंतर कैसे हो रहा है। कुछ भी नहीं, आगे अंतर देखो कितने का है, चौपन नब्बे में आसपास, नब्बे एक सौ पंद्रह आसपास, एक सौ पंद्रह एक सौ इकतीस आसपास, एक सौ इकतीस एक सौ चालीस आसपास। यानी आपको सीधा सा क्या करना है, अंतर देखना है, डिफरेंस कितने का है। तो चौपन और पांच में कितने का डिफरेंस है, पांच में मैं क्या जोड़ूं कि मुझे फिफ्टी फोर मिल जाए, फोर्टी नाइन जोड़ दिया। फिफ्टी फोर में नाइनटी कैसे मिलेंगे, जब छत्तीस जोड़ दिया। नब्बे से एक सौ पंद्रह पच्चीस, एक सौ पंद्रह से एक सौ इकतीस सोलह, ये आपका नौ। क्या कुछ क्रम बना, क्या बिल्कुल बना। कौन सा क्रम बना, ये बना आपका सात का स्क्वायर, ये आपका बना छह का स्क्वायर, ये आपका बना पांच का स्क्वायर, ये चार का स्क्वायर, ये तीन का स्क्वायर, तो क्या बन जाएगा, दो का स्क्वायर मतलब कितना, चार, ठीक है ना। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका वन फोर्टी फोर हो जाएंगे। काफी ऑप्शन क्या है इसमें गलत है ना, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार चेक कर लो अपने, सही है ना। फोर्टी नाइन का, थर्टी सिक्स का, ट्वेंटी फाइव का, सिक्सटीन का, नाइन का, तो नाइन यानी तीन का स्क्वायर, तीन का, चार का, पांच का, छह का, सात का। यहाँ क्या होना चाहिए, दो का स्क्वायर कितना, चार, प्लस करना है तो वन फोर्टी फोर कर लो किसी को भी, जैसे इसको कर लिया मैंने ना, तो क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट, मतलब वन फोर्टी फोर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं, कल मिलेंगे इसी टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद, जय हिंद।